इस दुनिया में कुछ भी ऐसंभव नहीं है हम वो सब कर सकते हैं हम वो सब कर सकते हैं जो हमने आज दिन तक सोचा नहीं है रख होसला वो मंजर भी आएगा प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा समंदर आएगा ठकर ना बेट मंजर के मुसाफिल ठकर ना बेट मंजर के मुसाफिल मंजर भी मिलेगी और मंजर मिलने का मज़ा भी आएगा मंजर मिलेगी और मंजर मिलने का मज़ा भी आएगा हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम टो आरके नर्सिंग ट्विटर क्लासेज और जो अपन जो आज का जो डिसकर्शन का जो टोपिक है डिसकर्श करेंगे अपन अपने पास में है वो है एनल फिस्चर कौन सा टोपिक है इससे पहले मैंने पिशूला इन एनो बताया इसके बाद में जो आज की जो टोपिक के बात करेंगे वो है एनल फिस्चर कौन सा टोपिक है एनल फिस्चर ठीक है कौन सा टोपिक है आज का अपने पास में है एनल फिस्चर जो एनस वाला पार्ट है उस वाले चीज के अंदर क्या होगा टीर्स बन जाएंगे और टीर्स कि लेक्चर के अंदर बात करेंगे कि जो इसकी ऐनल पीचर होने के पिछे क्या रिजन थे जो अपने पास में क्या होगा तो अिफास में और लेश्वेत को देख लेक्शन अंदर क्या होगा जो फिंटर्स बोल रहे हैं फिंटर्स टियर्स इन हें इन कहां होगे यह एनल के लान के अंदर होगे कहां पर होंगे यह कहां पर होंगे बिलोव दिनेट लाइग क्या होगा और यह tears बनेंगे, वो friends जो tears बनेंगे, वो tears कहां पर बनेंगे, tears of squamous epithelium tissue, tears बनेंगे, tear of squamous, जो बनेंगे अपने पास में, squamous epithelium tissue, ठीक है, squamous epithelium tissue होगे, tissue की layer होगी, और वहां पर क्या होगे, tears बनेंगे, जो अपने पास में, जो small color के tears बन रहे हैं, और वो tears कहां बन रहे हैं, small tears बन रहे हैं, वो anal canal के अंदर बन रहे हैं, और anal canal के अंदर, जो अपने पास में, जो अपने पास में, tears बन रहे हैं, और वो tears जो कौन सी layer को inflamate करेंगे, वो layer है, अपने पास में, squamous epithelium tissue, और squamous epithelium tissue हो है यह कौन कोन से condition में हो सकता है जो इसकी कोज़ेष की बात करेंगे जिसे की हार्ल स्टूल हो गया क्या हडiell टूल हो गया ठीक है एक्स deterior करेंगे उसको बोलेंगे excessive straining ठीक है क्या होगा excessive training ठीक है एक्सेश्यों पॉर्ट करेगा का पर जैसे स्टूल पास आउट करेगा जब इसके बाद में हार्ड स्टूल है स्ट्रेइनिंग है और कुछ कोजिस है जैसे की चायल्ड बर्थ है ठीक है क्या है चायल्ड बर्थ है ठीक है उसके वजह से भी होगा कंजनाइटल तो नहीं है बट इसके अंदर बोल सकते हैं कि ट्रोमा की वजह से भी होगा किसकी वजह से भी होगा ट्रोमा की वजह से भी होगा एंड एंजाइटी एंड स्ट्रेस की वजह से भी यह क्या होगा टियर्स बनेंगे जो अपने पास में जो मैंने बताया था आपको कि जो अपने पास में कौन से लियर थी जो अपने पास जो एनल और यह चाहलं सब्सक्राइब करें पिलिए को पता चल जाएगा जो अपने पास में और रिक्टल चैनल है, जो अपने पास में जो एनल के नाल है और एनल के अंदर क्या होगा लीजन प्रिजेंट होंगे और लीजन प्रिजेंट होने को यह अपन क्या बोल रहे हैं जैसे कि मैं डाइक्राम मनाया और डाइक्राम के अंदर मैं सो कर रहा हूं कि जो अपने पास में यह वाला पार्ट है वो Tiers बनने के वज़े से जो Tiers बनने वहे और उसी Tiers को बहल रहा है Enal Fissures क्या बहुल रहा हूं ? Vet suited cōझच, ठीक है ..? Talking क्या बहुल रहा है ? Annal Fissures यह मैने आपको बताया है कि जो साथिव जो Friends जो अपने ing चो small color की tiers बन रहे हैं वो small color के tears का प्रिजेंट हो रहे हैं अपने यहां पर जो एणर के नाल के यहां पर अपने पास में कढ़ क्यों रहे हैं को डिवाइट कर रही ती एक्स्टर्नल और इंटरनल स्पेंटर को क्या करी थी डिवाइट कर रही थी और ओर रििक बोल रहे हैं DNAte land बोल रहे है special point है focus करना friends कि इसी ने पूछले कि DNAte land क्या होता है तो DNAte land का मतलब यह बना बता सकते हैं कि जो एनस वाला पार्ट है और रिक्टरम वाला काट है अपर वाड़ा और लोर वाड़ा उसको दिवाइड घरती है उसे ही पोलों अपने तोफिक प्रेंड तोफिक के अंदर बाहत कर पर करें तियर्सबन रहे हैं उसे एंडर ते करे बन रहे हैं और नोड़ मतलब यह डिडूड मित हैं रहे हैं उसके पीछे मैंने reasons बता है कारण बता है कि जो इसके पीछे कौन-कौन से खारण है है जैसे कि हडी stools होगा ठीक है ठीक है हुँझसर चीज है हाड पास-आउट करेगा इसके बाद मैंने बता excessive strening excessive force लगाएगा stools पास-आउट करने में इसके बाद में मैंने वर्ध के टाइम पर होगा क्यों से भी होगा की वजह से भी होगा की वज़े से वी क्या होगा एनलफीरकोय का मतलब यह कि की यह कि यह कि Rapution के नार का थे महां यह!' क्या करेंगे इंफ्लामेट करेंगे तीके फ्रेंट्स जो अपने पास्मारा मीन बता रहे हूं कि कि इंहैं स्मॉल केलर का बनेंगे और ये चाहं Paleo के नीचे बनेंगे उ Always जो Dinate line है Dinate line का मतलग यह ए कि जो NS और रेक्टर मदब आर्प पास उसको ृटीध करता है। जो इसके पीचे जो Hkscon Gesicht राइंटरे ने न करते है। जो कि जैसे कि hard fecal material है ठीक है excessive straining during the fecal material excreta जब भी वो excessive straining लगाएगा पोर्स यूज करेगा कब कि जब वो जो अपने पास में stool pass out करेगा उस time पर इस वज़से भी क्या होगे anal pictures होगे child birth के time पर भी क्या हो सकते है अपने पास में trauma है trauma की जश्थे होगा एंड anxiety and stress की जिससे बीपने पास में इसको बोल सकते है या तो anal में होगे या रेक्टल पिश्थर्स में होगे इन दोनों को बोल सकते है या तो anal pictures बोलेंगे या रेक्टल क्विस्चर्स भी बोल सकते हैं जो इसकी आज ढवन की बात करें ये इसका देखलेवाद स्क्रीशनों संगल सकते हैं इसके बाद में जो इनल तोपिक के अंदर आपनल में нरे तोपिक का उनल कोह क्या करना है इसका अदर है और यह चीजे के लिए परस्ट टोपिक डालुगा में कौन सा टोपीक अपने पास में defy connection ठीक है कूह सा पॉइंट है defy nation ठीक है और definition के अंदर च्छो पर्ष्ट बास करेंगे में है जो अपने पास में ऐनल के अंदर जो तीर्स बन रहे हैं और वो यह को मैं डिवाइड करेंगी जो एनल फीूट आर धेङना फर्च डेफिनिशन एनल पिच्छर्स देखना एनल नल धिर हाधर पिशिएr से और घार स्मॉल और मॉल स्मॉल और है कि छिंग प्षिद, charging स्मॉल और येडर ऑफ एनल के नल ऑफ, N-Ljugoy tenal, N-L Pokeanal के अंदर क्या और है? small tiers बन रहे हैं, below, below the, below the architect, below the architect below the architect below the architect below the bosses, कि यह पिलो में होंगे? और यह लाइन है, डिन्स durante below लाइन होगा, और यह कहां पिर जो tiers होंगे, देख लैना friends, जो यह tiers बना रहा है, और यह tears कहां पर present होंगे tears of sequumas epithelium tissue जो tears of tears of sequumas tears of sequumas tears of sequumas epithelium sequumas epithelial tissue ठीक है जो DNA line के बीचे में जो यह बन रहे थे अपने पास में और यह चीज को open के बोड रहे हैं कि जो अपने पास में कौन सा present है अपने पास में anal fissures है वो small tears बनेंगे और वो tears कहां पर बनेंगे अपने पास में जो small tears बन रहे हैं और small tears भी कहां बन रहे हैं एनल के लान में बन रहे हैं और वो कहां रहेगा below the DNA line और below the DNA line और sequumas epithelium tissue को क्या करेगी इंफ्लामेट करेगी जो अपने पास में जो friends में अभी भी अपने जो discuss कर रहे हैं कि जो अपने पास में sequumas epithelium tissue है देख लेना उस friends से उसके अंदर जो DNA line है DNA line का most important role है और DNA line का most important role के लिए बात करेंगे जो DNA line है वो rectums और anal को दोनों को divide करती है और इसके अंदर कौन सा होता है जो anal पीछर्स बनते हूbu कहां पे बने गे gonna गलाइंगे ब्लोग डिणे wise बनेगे और इसी कोई O arg海 और करके बोल सकते हैं पन कौन सा बोल सकते हैं rectangle小 blue के नाम से भी इसको बोल सकते हैं और जोनों के बारे में पान क्या करना यहां पर डिस क्य Beetle कर voiture इसके बार में जो इसकी सेकेड़ डिफिनیशन है सेकेड़ आज इसके और बात करेंगे तो सेकेड़ डिफिनीशन है उसके अंदर होगा ए रिक्टल ए Style भी ऐत is an is an ulceration is an ulcer होंगे और tear of and tear of tear of tear of the tear of the lining tear of the lining tear of the lining of anal canal ठीक है most important है कि definition है भूल भी जाते हैं तो mainly अपने को जो tears होंगे या तो रेक्टल में जो रेक्टल के नाल है या एनल के बीच में कौन से पार्ट को एफक्ट करेगी या तो रेक्टल को करेगी या एनल के अंदर क्या करेंगे में tears करेंगे और यह tears कहां पर होंगे below the vivireline बार बार फोकस कर रहा हूँ कि इस कहां पर Saying बलोधरिनेट स्रेल मां पर होंगे जो अपने पास में फ्रेंट्ट जो इनन फिस्चर या पर देख लेना मौंस्ट इंपोटेंट बात बात ह है जो इंपोटेंट अकर इन अकर इन पोस्टीरियर अकर इन पोस्टीरियर अकर इन पोस्टीरियर अकर इन पोस्टीरियर मिडलाइन पोस्टीरियर मिडलाइन कहां पर होगी पोस्टीरियर मिडलाइन के केसे हैं वो किते परसेंट पे दीखेंगे अपने पास में 90 परसेंट पे किते परसेंट पे आपने पास में बन रहे हैं और लिजन्स के अंदर बता रहा है कि मैंने जो पीचर्स यहां पर मैंने डिसकर्स किया है वो बता रहा हूं फ्रेंट्स जो अपने पास में लिजन्स बन रहे हैं और लिजन्स के अंदर बात करेंगे जो अपने पास में टियर्स बन रहे हैं और टियर्स भी कहां पर बन रहे हैं जो अपने पास में एनल के नाल और रेक्टल के नाल की यहां पर अपने क्या बनेंगे पिचर्स बनेंगे और पिचर्स के अंदर में बताया है आपको कि जो अपने पास में क्या है देख लिए ना एक फ्रेंट्स वापस डेफिनेशन से बात करूँगा कि एनल फिचर्स आर्द स्मॉल और टियर ऑफ एनल के नाल बिलो दे डिनेट लाइन जो स्मॉल के लगे जो बनेंगे बिलो देनेट लाइन में बनेंगे बिलोदे डिनेट लाइन में बनेंगे इसी चीज को बोला है अपने एनल फिचर्स और इसी चीज को जो नीचे वाला पाट है इसके अंदर जो डिवाइटिशन कर रहा हूं यह जो आपने पास में और इसके अपने सुर बना हुआ है और इसके मतलब यह यह से जो क्या क्लिवाइज एन क्या होगे अलसर बनेंगे और तीयरप सबस्य कर इस चीज को क्या बोल रहे हैं इसद और अ यह पॉस्टेरियर मिड्लाइन योई सबसे जदा कभते प्रसेंट पर गूंगे 90 पर हुए होंगे और जो 10 पर चैन पर सेंट पे आधर यह नटी परसेंट पर पंडbijक कहसे अंदर जो ईनलर जो जो अलस्यरेशन बनेंगे हैं वोion बनेंगे एंटिरियर पिए प्रशेंट प्रशुए खूण सा बर्ट कुम्सा बाठ कोश्टिर फौट मीडिल's ठीक है और जो on परसेंट है अपने पास में यह बोकर ने ऑपने पास में ऑपने – अपने जो अपने पास में 100% पार्ट पर अगरुगा चिंट 6% पर प्रइजंट का उन्हाँ पिया नावो यह डिवाइटेशन करती है अपर अपर थर्ड पार्ट और लोवर थर्ड पार्ट इन दोनों का डिवाइट करती है और एक्स्टरनल स्पिंटर और इंटरनल स्पिंटर को क्या करती है डिवाइट करती है और वह कौन सी लाइन बोलते है उसको डिनेट लाइन बोलता है और द की इडियोलोजी की बात करेंगे जो इडियोलोजी के अंदर बात करेंगे जिसके अंदर डिसकर्स करेंगे कि जो इसका पोजेश है एनल पीचर्स होने के पीचर रिजन्स क्या है और रिजन्स के अंदर बात करेंगे जो रिजन्स के अंदर सबसे पहले में कौन सा पाट करेंगे एटियो लोजिकल ऐस एटियो लोजिकल ठीक है जो एक्श९ जो अपने पास में है इक्यूट फिचर्स बने हैं वह वो कौन से बनेंगे पर्ष्ट में है अपने पास में एक्वीट कौन से एक्वीट फिचर्स ठीक है इसका क्लासिफिकेशन भी करेंगे टैप सी पर पढ़ेंगे इसके नेक्स्ट भी टैपस में जो यहां पर है जो कि रिजल्ट फ्रॉम दे एक्सेश्यू ट्रेनिंग क्या हो हाड स्टूल पासिंग ओफ हाड स्टूल एक रिजन तो यह हो गया इसके बाद में जो सेकिंड रिजन्स है वो एक्सेश्यू स्ट्रेनिंग एंड पासिंग औफ हाड स्टूल एक तो जदा पोर्स लगाएगा एंड क्या करेगा पासिंग होगा कौन सा होगा हाड स्टूल ह भूगा इसके बाद में चाइड बर्त है क्या आएगा इसके बाद में चाहिड बर्त काई करें रहे हैं चौरुमाे नदर है stress and anxiety जो मैंने बहले बताया हुआ है stress and anxiety stress and anxiety भी होगी stress and anxiety के बाद में overuse of the lexative थड़ को जिसकी बात है overuse of lexative lexative जो tools of partner का काम करती है उसका use कर रहे हैं lexative का जदा use कर रहे हैं और और क्या होगा infection होगा कौन सा होगा infection होगा infection के अंदर फ्रेंड्स अपन बडिसकर्स करेंगे infection होगा infection के अंदर भी जिसे की STD क्या होगा STD का पता ही है sexual transmitted disease इसके बाद में है अपने पास में IBD inflammatory bowel disease कौनसी डिजीज है inflammatory bowel disease और anal carcinoma क्या है और इसके बाद में आएगा anal carcinoma क्या एगा anal carcinoma ठीक है anal carcinoma है उसकी वह जिससे भी क्या होगा जो टीर्स बनेंगे और वो टीर्स का बन रहे हैं वो अपने पास में टीर्स है टीर्स की फ्रेंड्स बात कर रहे हैं और टीर्स अंदर जो परस्ट में बताया है कि excessive straining क्या हो रहा है excessive straining मतलब excessive force लगाएगा कभी stool पास आउट करेगा जब और इसके बाद में जो सेकेट को जिसकी बात करिए पासिंग और फासिंग जो की constipation रहेगा या पासिंग जो हाड़ स्टूल है उसके वज़से भी होगा एक चायड़ वर्थ की वज़से भी होगा और ट्रोमा की वज़से भी क्या होगा अपने पास में एनल फिस्टर्स होगा ट्रोमा हो गया stress हो गया anxiety हो गई and overuse of the lexative का use भी करेगा उसके वज़से भी क्या होगा अपने पास में एनल फिस्टर्स होंगे and infection infection के अंदर मैंने बताया sexual transmitted disease STD and मैंने बताया IBD इंफ्लामेटरि बाउल डीजीज दोनों डीजीज पढ़ा चुका हूँ जो अपने पास में इंफ्लामेटरि बाउल डीजीज में and ulcerative politis इनकी वज़से भी क्या होगा anal fissures and rectal fissures होंगे और इसके बाद में अपने पास में आएगा anal जो देखना इसके अंदर, फ्रेंच जो next की बात करेंगे, causes के अंदर, जो कि अपने पास में, यह causes है, causes के अंदर जो anal features, देखना, anal features, anal features are, anal features are very common in, are very common in, very common in, very common in, young infant, young infant young infant and and the rate of the rate of the rate of anal fissure and the fissure and the fissure drop with drop with aging ठीक है इसके खेने का मतलब यह है कि जो अपने पास में जो anal के जो fissures बन रहे हैं और anal के fissures are very common होता है किसके अंदर होता इसके बाद में जो second friends बात करेंगे जो anal fissures के अंदर मैंने बता दिया कुछ को जिसकी तो यहां पर बात कर दी बाइस ट्रेनिंग के वजह से भी हो गया था इसके बाद में पासिंग आप लार्स एंड हाड इस टूल जो अपने पास में पासिंग कर रहा है एंड क्या कर रहा है अपने पासिंग कर रहा है यह तो यह हाड इस टूल करेगा यह अपने पास में यह क्या करेगा पासिंग करेगा किसका करेगा लार्ज हाड लार्ज हाड लार्ज हाड इस टूल ठीक है लार्ज हाड हाड इस टूल का क्या कर करेगा यह अपने पास में किस चीज को इंफ्लामेंट कर रहा है हाड स्टूल ठीक है और ये चीजी सारे देखने के लिए मिलेगी ओवर यूज कर रहा है लेक्जट्यू का कर रहा है इसके बाद में जो अपने पास में क्या होगी यहां पर देख लेना टाइटनिंग ओफ एनल के ना जो अधर कोजे इसकी बात करेंगे यह तो इसके में में कोजेट्यू है इसके बाद नेक्स्ट बात कर लेंगे फ़ले यह समझ लो कि इसके पास में कोज कोई कोई इसके बाद में चाइड वर्थ एंड प्रॉमा एंड इसके बाद में ऑवर यूज ऑफ देल इंफेक्शन के अंदर में बताया स्टेडी एंड आई बीडी एनल कार्शिनोमा की वजह से भी होगा जिससे कि अपने पास में हाड इस्टूल है और इस में ज्यादा इंफेक्टे जndy प toothpaste होगा यजए उसके होगा या पैश् combination क्या कर रहा है लो-fiber dya यह यह इंप нов और टाइट्निंग ऑफ आफ आज़ा ईनल गानल की ऑफ ऐनल कनारड वाग ऑफ आनल कनार टाइट्नीग होगी इनल कनार दीनेग है और इसके बात में जो अपने पास में है multiple child birth and after the child birth जो अपने पास में क्या है next को जिसकी बात कर रहे हैं यहां पे कि जो multiple क्या गोल रहा हूं multiple child birth multiple child and after child birth क्या है after child birth ठीक है after child birth जो अपने पास में जो multiple childrens होगे बर्थ होगा and after child birth होगा उसके इंदर भी होने के chances हैं जो मैंने को जिसकी बात करी है friends देख लेना multiple child birth excessive staining and passing of the hard stool passing of large hard stool child birth trauma stress anxiety and overuse of the lexative and infection and STD and IBD and इसके बाद में anal carcinoma and most commonly is that factor होती हो यंग एज और mostly common होगी old age old age में भी क्यों होगी क्योंकि वहाँ पे क्या होगे anal creature जाना chances बनेंगे क्यों बनेंगे क्यों बनेंगे क्योंकि जो पेर इस इस moment है उनके chances की वज़े से क्या होगा chances की वज़े से भी क्या होगा infection होगा और यह इसके causes है इसके बाद में जो next friends बात करेंगे जो ideological factors हो चुका है और ideological factors के बाद में जो next friend बात करेंगे कुछ points और ideological के अंदर देख लेना जो अपने पास में irritant of diarrheal stool क्या है irritant क्या है irritant diarrheal stool क्या होगा irritant diarrheal stool ठीक है irritant diarrheal stool इसकी वज़े से भी क्या होगा अपने पास में anal features होगा decrease blood flow क्या होगा एक most commonly बात कर रहे हैं तो इसके अंदर बता रहे हैं कि जो अपने पास में क्या होगा decrease क्या हो रहा है decreased देख लेना decreased blood flow decreased blood flow blood flow decreased blood flow in in anal reason कौन ज़े रिजन में blood flow कम होगा anal reason में कम होगा उसकी वज़र से भी होगा and associated with Crohn's disease associated associated with associated with the Crohn's disease associated with Crohn's disease and Crohn's disease में आपको अच्छे से पढ़ा रखी है कि जिसके अंदर any part of the GIT के अंदर क्या होंगे इंफेक्ट जो क्या होंगे अलसर बनेंगे लेजन बनेंगे या inflammation होगा habitual बनेंगे habitual जो अपने पास में habitual uses of uses of catheter catheter cathretics cathretics होगा और यूज करेगा जिससे की catheter होगे भी है उसके क्या होगा habitual हो जाएगा and multiple child birth and में बता दिया वह से भी एक बार बार डिसकस कर रहा हूँ multiple child birth multiple child birth and after child birth क्या है after child birth ठीक है यह मैंने बात किये इसके बारे में और इसके बारे में कुछ चीजिज और भी है जो यह कौन-कौन से है यह adult causes की है यहां पर यहां पर क्या जाएगा एक चीज और बता देते हैं यहां पर पासिंग ऑफ पासिंग ऑफ हाड हाड एंड हाड एंड हाड लार्ज स्टूल ठीक है इनके होन से भी क्या होगा यह सारी चीज योगी जो पासिंग ऑफ हाड एंड लाज इस टूल होगा ठीन होगागा ओर इडीटर बलड रीजन नos स्टूल को क्या हो ब्लड रेजन कैसम होगा और वहांपे क्या होगा प्रेशर होगा और और वहां पर क्या होगा हाड स्टूल होगा पास आउट करने में दिक्कत होगी और जो डिक्रेस्ट ब्लड फ्लो होने के वह जिस्ते भी क्या होगा एनल रिजन के अंदर क्या मनेंगे टियर्स बनेंगे एस्टेटेड विद दॉट्स डिजिस क्रॉंस डिजिस मैंने बताया एनी पार्ट ऑफ दिजिए टियर्ट का पार्ट डिफ्रेक्ट हो रहा था है विचल यूज ऑप दे कैट्र एक से स्यू हो जाएगा किसका तो क्या होंगे अलसर बनने की चंसे मल्टिपल चाइड बर्थ मनलब एक से ज्यादा क्या हो रहा है चाइल्ड की डिलेवरी हो रही यह पार्ट लिएधों फेसं दहीं आपको बसamot को इसकी इसे क्लिएकल में पार्ट पार्श क्या-क्या तो जो प्रिवैंशिंग नर्सिंग नर्सिंग परदेंशन सेकेंड वीडियो में पढ़ेंगे फ्रेंड्स जो अपना एक बार देख लो जो कि अलसर बन रहे हैं और वो कहां पर बन रहे हैं एनल के अंदर बन रहे हैं एनल के अंदर बन रहे हैं और यह वो बिलो दे डिनेट लाइन के अंदर होंगे और इसके बाद जो next part, second बाला part है उसके इंदर faire papers करेंगे इसके clinical manifestation, pathophysiology and nursing management और special nursing care इसकी क्या-क्या करने चाहिए वह अपने k Santa बढ़ेंगे, next वीडियो के सिवारेंगे इसके इसके description करेंगे